बाराने रह्मते रमजान बाराने रह्मते रमजान बाराने रह्मते में आप सब भी को खुशाम दी रसूल खुदा के लिए इमाम हसन लिएसलाम की आमद बहुत बड़ी खुशी थी क्योंकि जब मक्का मुकर्मा में रसूल करीम के बेटे यके बाद दीकरे रहलत तरमाते रहे तो मुश्रकीन ताने देते और आपको बड़ा सब्मा पहुंचता मुश्रकीन को जबाब देने के लिए सूरा कौसल नाजल हुई जिसमें आपको खुश्खबरी दी गई कि खुदा ने आपको कसरत या आलाद अताफ फरमाई है और बे नामो निशान आप नहीं बलके आपका दुश्मन होगा दुन्या में हर इनसान की नसल उसके बेटे से है लेकिन काइनात की अश्रफ तरीन हस्ती सरवरे कौनैन हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लाहु लह बाले बसल्म की नसल का जरिया उनकी बेटी हज़त फात्मत उस्जाहरा यानि इमाम हसन और इमाम हस्ञान को करार दिया गया और हमारा आज का मौज़ू है बेटा हम उल्म कराम से इमाम हसन की विलादत के तनाजर में यह जानेंगे कि दीन हक के मताबिक एक बेटा कैसा होना चाहिए और उसके हकों को फराइस क्या है जी उल्म कराम का तारूप कराएंगे आज आज क्यूंके बहुत एहम दिन है इमाम हसन की आमत को तो हमारे साथ उल्म कराम मौजूद है मौलाना सेयद मौम्मद और नक्वी सहाब और मुफ्ती नूर रह्मानी साब असलाम अलेकम वर्हालेकम असलाम दोनों हजरात को जिशन आमद एमाम हसन अलेकों की गहराईयों से बहुत मौध अल्ला सलाम अपर जी मौफ्षाब आगास गुफ्तगू इस सेग्मेंट के हावाले से मैं आप से करना चाहूंगी हालनके बड़े अलामा साब ने कहा है कि वो मेरे चोटे हैं चोटे बाईयों की तरह है नहीं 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 बज़र के हमारे जी सबसे पहले तो बताई कि बेटे के हक क्या है बेटा बेटा जो होता है उसका हक क्या है और हमारे दीन में बेटे की क्या एहमियत है नहम्मद वनुसली आला रसूली हिलकरीम अम्मबात वाउज बिल्लाही मिन श्श्यटवान रजीम बिस्मिल्लाही रर्रह्मान रर्हीम तमाम तारिफें आल्लाह सुछाना हुआ के लिए अर्दुदु सलाम अलाह के रसूल हम सब के आका हम सब के मूला ताज़़ दारे मदीने ताज़दु अल्लाह सुछाना हुआ की रह्मतें रफ़गतें बरकतें नाजिल हो स्भत मुस्तफा पर इबन मुर्तजा पर हसन मुश्टवा पर हसन को बादशाह खास और आम कहते हैं अली का नाइब काई मकाम कहते हैं दलील एक ही काफी है उनकी अजमत में उन्हें हुसेन भी अपना इमाम कहते है वाँ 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 और क्योंकि आज इस तरह विलाद़ के वाँ दिन आज मुश्टबा का है नुजूल का नाज है अली का नवासाई रसूल है नवासाई रसूल का हमारी ईद से पहले ही ईद आगाई मौसिन आया है आज दुनिया में बेटा बतूल का इमाम हसन रदी आल्ला हुट अवाले से पहले अगर मैं वो बात ना कर सकूँ तो मैं बेचे नहीं हुआ इमाम हसन रदी आल्ला हुट ने की शान ऐसी है और शान क्यों ना हो कि जिनका जिकर कटना रसूल को पसंद है जिनका जिकर सुनना रसूल को पसंद है जिनका जिकर आम करना मेरे रसूल को पसंद है जिनको चुमना मेरे रसूल को पसंद है और हर कोई अपनी अलाद को चुमता है बेटों को चुमता है ये वो जाति गिरामी है कि रसूल इन्हें सुवा करते थे और जब लोग पूछा करते थे कि रसूल हर कोई बेटों को चुमता है आप सुवा करते है आप मुस्कुरा का जवाब देते थे ये मेरे फूल है सुछानला वा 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 हसन रद्य आर्लाह की और नबी यूस्ट शबीय मुस्तफा है तो कमा जमाल जाहिरी कैसे है मैं तारीख में पढ़ लाता है आज जिन मैंने पढ़ा तो बड़ा हैरान कुन था وہ मामला बीबी बतूल गर में जब इमाम असन आते है तो एक तो इमाम अशन जब दुनिया में तश्चिर वलाते हैं तो मुश्कों अंबर से फजा को महका देते हैं आपके जिसम से मुश्कों अंबर की खुच्वों निकल रही है बच्चे पैदा हों तो बाल बिखरे वे होते हैं और हसन पैदा हों तो बाल सबरे वे होते हैं बच्चे पैदा हों तो आखों में कीचर होती है और इमाम हसन पैदा हो तो आखों में काजल लगा होता है ये सेदना और फिर दुनिया में जब बेटा पैदा हो अल्ला की तरफ से रहमत है सलाम है और यहां सेदना अली हैदर कर्रार के घर में सेदना अली हैदर कर्रार के घर में सिदना इमामِ حसन की पैदाइश होती है जमीन से लेकर आशमान तो खुशी का सौ़ा है यहां वलीों के सरदार खुश हो रहे है वाँ रसूलों के सरदार खुश होु रहे है निते फृरिश्टों के सरदार आगए है और कहां आल्ला इन्हें सलाम कहते है वो जिनकी पैदाश पे जमीन और आसमा खुश हो जाए वो स्यदना इमाम हसन रदियालाहु ताला अन है बेटी के मकाम है, बेटी की एक फजीलत है और बाप का ही ये हक होता है, हुकुक में से एक हक ये होता है वो बेटे का नाम रखें, स्यदना अली हैदर करार आते है सुभान आल्ला, मैं सोचता हूँ, कि आज दुनिया सोचती है, क्या नाम रखें वहां से जो है, इल्म का दरवाजा है, यहां से इल्म का शहर है नाम डिसकस हो रहा है, क्याम रखा जाए, उदर से अल्ला, सुभान आल्ला का पेगाम आ जाता है ये वो घराना है, कदम कदम पर पेगामात आ रहे हैं, ये डिसाइड कर रहे हैं, हर्ब रखा जाए, शबर रखा जाए वहां से पेगाम आता है حसन रखाजाए. सुबहाना. जो खुथसूरत नामों में से आज तक ये नाम रखे नहीं कए. अल्लाँ ने इनके नाम को सिलेक्ट किया है. चूस किया है. काइनाथ में लोग चूस करते हैं. और ये फातिमा का खनदान है कि इनका नाम अल्ला चुज करता है। अल्ला इनके नाम का इंतखाब करता है। स्यद्ना इमार और हक है जिस तरह आम झा है बेटे का मकाम क्या है अखीका किया जाए। जब स्यद्ना इमाम हसन साथ दिन के होते हैं। अब ये देखें जब नभी इसलाम किस बारगा में लेके आते हैं वो सुफैद चान्दिनी के अंदर सुफैद लिवास के अंदर जब इमाम हसन आते हैं तो फिर सेदी इमाम एहल सुनन शाहमत अरजा बरेली रहमत तुल्लाल है वो शेर कहते हैं तेरी नसले पाक में हैं बच्चा बच्चा नूर का तू है एन नूर तेरा सब घराना नूर का चेहरे मुबारक से वो नूर की अकास ही हो रही है नभी अलिस्दाथ उसलाम के चेहरे मुबारक पे तबस्म है आपके बाल मुबारक उतारा जाता है में अक्यकी की बाइदा रस्म नहीं मिलती ये इमाम हसन है और अल्ला ने इनके जरीए इस उम्मत मुस्तफा पर एक करम किया जो अक्यका अदा किया जाता है वो भी इमाम हसन का सद्का है सुभान अल्ला ये तो आपने हमारे दूसरे इमाम उनकी जात के बारे में बताया उनकी बलादत के बारे में बताया मगर इसी गुपतुकी की रोश्री में अल्लामा साब मुझे बताईए के बेटे के जो हकूक है वो क्या है माशालला दिल तो यह चाहरा था के मुफ्ती नूर रह्मानी अर्रिजवी साहब बोलते रहें और इमामासान अलाइससलाम के ओपर बात होती रहे लेकिन मैं इतना अर्श करूँगा के बेटे का या अलाद का माबाप पर पहला हक यह है कि वो उसका बेहतरी नाम रखे जैसे के भी मुफ्ती साहब ने फरमाया कई अर आपने नु रहे है के इसका नाम क्या रखेंगे तो आपने फरमाया कि मैं नभी पाक से सब्कत नहीं कर सकता तो नबी पाक ﷺ फर्माते हैं कि मैं अल्ला से सबकत नहीं कर सकता तो जैसे कि आप फर्मा रहे थे बेतरीन बात कि अल्ला हने खुद वही नाजिल की और फरमाया कि कि इस बच्चे का नाम हसन होगा क्योंकि हसन और हुसाइन दो नाम ऐसे हैं कि जो ला हने जन्नत में छुपा के रखे यानी काइनात में ये नाम इस Bürह इससे पहले आद्मten से ले कर और खुद इमाम हसन है इस लिए सलाम किसी का ये नाम नहीं थे और जैसे कि आपने इंट्रो में फर्माया, मेरे खाल में टाइम वक्फिगा हो रहा है, लेकिन मैं जल्दी से जिम्दार्स कर दूँ, कि अभी आप फर्मा रहें थी कि सूरह कौसर की अमली तफसीर इमाम हसन लिएसलाम है, क्यों कि रिवायात में मिलता है और मुस्तनद हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तुगा भी फर्मा रहे थे, कि जब जनाब रसूल पाक को लोक ताना देते थे, कि आपके बेटे इंतिकाल कर गए, जैसे आपका बेटा चला गया, इसे तरह आपका दीन भी चला जाएगा, आपका दीन बिन आजब लिए खतम हो जाएगा, तो सरकार अफसुर्दा खातिर घर में तश्रीफ लाए एक दिन, जबके खाने काबा के नजदी के एक काफिर ने आप पर ये तंस किया था, तो देखा कि जनाब खदीजा तुलकुबरा किसी से बाते कर रही हैं, और घर में कोई मौजूद नहीं, तो सरकार ने पूछा ए तेरे जिसम से किसी के बोलने की आवाद आती है, जो मेरा दिल वहलाता है, तो उस वक्त रसुल पाक पर वही नाजल हुए, और ये आयत आई, इन्ना आताइना कल कौसर, बेश्क हमने आपको कौसर अता किया, अचा इसमें भी लफ़ अता है, देखिए अता और ईता में फर बनाया, हमने तुम्हे रहमत अल्यालमीन बनाया, हमने तुम्हे चाफी रोज महशर बनाया, लेकिन अल्ला जतला क्या रहा है, हमने तुम्हे कौसर अता किया, इसलिए कि जो अता चीज होती है, वो किसी अमल की वज़े से नहीं होती, यही सबब है, कि जब भी जनाब सय्य रसूल पाक के हुजरे में आती थी, रसूल पाक खड़े हो जाते थी, क्यूं? इसलिए कि जब अल्ला का तोफ़ा आएगा, रसूल खड़े होकर इस तकबाल करेगा, इसलिए इन्ना आतैनक अलकौसर हमने आपको कौसर अता किया, तो उस वक्त सरकार फर्माते हैं ये बेटा नहीं, बलके बेटी होगी, इसका कौरानी नाम कौसर होगा, जमीनी नाम फातिमा होगा, और फिर उसकी आमली तफसीर क्या हुई, कि जब इमाम हसन आज के दिन पंदरा रमदान को तीन गोया हिज्री में इस दुनिया में तश्रीफ लाए, तो आप देखिए कि सब से पहले रसूल पाक की खिदमत में जब पेश किया, तो बीबी उम्म एमन ने कहा, कि आकजादी अगर इजादत दें तो मैंने घुसल दे दूँ, तो जैसे अभी मुफ्ती साब फर्मा रहे थे, कि इनके तो आँखों में काजल लगी वी है, ये पाको पाकीज़ा दुनिय कि आती है, मैंने पहले भी अर्स किया था, कि इमाम हसन अले इसलाम वो वाहिद इमाम है इन 12 इमामों में, कि जो जो जोहर के बाद दुनिया में आए हैं, और मा रोजे से हैं, जोहर की नमाज मा पढ़ चुकी थी, और असर की नमाज मा ने विलादत के बाद पढ़ी है, आ इतना से ना रोज़ा होता ना नमाज होती इसका मतलब क्या हुआ कि ये वो भी भी हैं कि जिनको अल्ला ने आया तथिर का मिजदाक करार दिया और इनके जरीए से इमाम इस दुनिया में तश्रीफ लाए और सूर कोसर की अमली तफिर क्यों कि नबी पाक फर्माते हैं कि जो अल्ला ने तुम्हें यानि मुझे जहरा की सूरत में कोसर अता किया उसके जरीए से इमाम इस अल्या इसलम और नबी पाक की अधिस मुबारक या आली हर नबी की नसल उसकी सुल्ब से चलिए मेरी नसल तुमारी सुल्ब से चलिए जनाब फातिमा सलाम लाला का एक लकब भी तो है ना बतूल बतूल का लवजी मायने होते हैं पाक तो शहजादी पाकिजगी कि इंता से इबालातर कैसे जैसे आपने बताया कि जहर का वक्त इबावसन अल्यासलाम की आमत का असर पड़ लिए बाकि सारे आइमा सुबा आए मुक्ति से वक्फे के बाद देखते रही है बाराने रहमत में आप सभी को खुशान दीट हुआ है सर्फ एक्सल कहता है चाहे हालात मुशकिल ही क्यों नहूँ नेकी रुक्नी नहीं चाहिए सर्फ एक्सल हर साल की तरह एस साल भी रम्जान में एक नया कमर्शल लेके आया है जो के बाकी तमाम कमर्शलों से बहुत मुक्तलित है क्योंकि हमेशा की तरह इसमें हमारे लिए हमारे बच्चों के लिए एक सबक है यह कमर्शल मैंने देखा मेरे मुझे एक दम दिल को हाथ पड़ गया क्योंकि मेरे मियां भी डॉक्टर हैं जब वो घर आते हैं और इसी तरह मेरा बेटा जब उनको मिलता है मगर तैंक यू सर्फ एक्सल यह बेशक मेरे पास लाइन्स नहीं हैं मगर जो मैं कहरी हूं मैं दिल से कहरी हूं आपकी पूरी टीम कर शुक्रिया कि अपने इतना खुबसूरत कमर्शल बनाया और इतना पॉजिटिव मैसेज आपने हमारी सुसाइटी को दिया है हमारी तमाम देखने बाली फैमिलीज को दिया है किस तरह हम नेकी खुद भी कर सकते हैं और अपने बच्चों को भी तलकीन कर सकते हैं कि कैसे छोटी-छोटी बातों से हम एक अच्छ इंसान बन सकते हैं थैंक यू सर्फ एक्सल बहुत शुक्रिया जी फरहान, आज अच्छे बेटे की बात है और आप यह किनन बहुत अच्छे बेटे हैं मुझे कोशिश करता हूँ कि अच्छा बेटा रह सकूँ मत सकते हैं क्योंकि वो माँ की द्वाएं आपके कलाम में भी नजर आती हैं तो मुझे साब मैं आप से पुछना चाहूंगी कि अच्छा बेटा होने की में बुन्यादी असूल क्या है बिसमिल्लाहि रह्माज रही अच्छा बेटे के लिए पहले माबाग को तर्बियत करना है तालीम और तर्बियत पर बहुत ज्यादा फोकस करना है जिसना मैं पहले भी अर्स किया था कि तर्बियत के अंदर इसको इल्म देना है उसको एसको अमल करवाना है उसके अंदर इखलास और लिल्लाहित को पैदा करना है अच्छा बच्छा बोटदा है क्यों वालदेन का एहतराम करता है उसने सुलूक से पेश आता है, उनकी बात को मानता है, और जब आप पूछें तफसीर के अंदर कि उसने सुलूक किसे कहते हैं, कि उनको मांगने से पहले अता कर देना है, यह तमाम चीजें एक अच्छे बेटी, और कुराने मजी फुरुखाने हमी सुरह लुक्मान के अंद करता है, वो है, ऐ मेरे बीटे, ऐ मेरे जान जिगर, ऐ मेरे चांद, तो जब भी, कुरान ये कहता है, कि जब भी आप इंतखाब करें अपने बच्छों को बुलाने के लिए, बच्छों का हक है, तो उनको अच्छे नामों से पुकारा जाएं, जिसना मेरे आखका करीम, स्य अल्लाहु आल्यु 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 आ दूसरी बात ये है कि उनको खाने मजीफ और खाने हमीद की तालीम दें और अगर आम बच्चे हैं तो नभी पाक ﷺ और नभी असलाम के खानदान के बच्चों की जो तारीख है जो उनका अमली मुझाहिरा है इजहार है उस पर बताएं जिसे मिसाल की तारुब है मैं स्जीद इमाम हसन की बात करता हूँ नभी अलिए सलाथ उसलाम को जब जाहरी विसाल हुआ तो तक्रीबान आपकी उमाद साड़े साथ साल थी उस साड़े सास साल के अंदर अब भी फात्मा रदिया लाहुट आन्या की तरवियत की तरवियत कैसी है कि उस सजीद इमाम हसन कथी हमें आहदीथ के रावी नगर आते है जो आहदीथ की जो रुएट है वो इमाम हसन से बहות जादा कस्रस है स्जیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی نے की तरिभियत कैसी है वे वाकिया जहन में सबर का हिल्म का प्रिकिन अबी इसलाम ने फरमाया हसन को मेरा हिल्म अता किया गया और हिल्म जो है वो सीने से होता है और इमाम हुसेन को शुजा अता की गई है और शुजात कदम से होती है और हमने देखा कि सारी जिंदगी हिल्म का मामला रहा कुशादी का मामला दरगुजर का मामला रहा और उसका अमनी नमूना इमाम हसन नजर आए और शुजात मैदान करबला में इमाम हुसेन नजर आए तो इमाम हसन, इमाम हुसेन हमें दोने नजर आए अब एक सबर का एक वाकिया किस तरह नभी असलाम में तर्बियत किये देखें जब यहां कोई इलिट क्लास को बहुत बड़े बाब की अलाग है उसकी गर्दन में सरीया होता है सीना चोड़ा होता है किसी बाद नहीं कर रहा होता मैं कुर्बान जाओ, जब भी देखता हूँ इमाम हसन को, इमाम हुसेन को के मौला काहिना सेगी देना अली हैदर करार, जो अमीर मुक्मिनी है वो उनके सहबजादे हैं गुजर रहे हैं रास्ते में फकीर बैठे हैं फकीर दावत दे रहे हैं हमारे हमारे हैं को लैंड क्रूजर के अंदर हो और किसी बड़े बाद के उलाद हो तो लो देखना पसंद नहीं करता मगर ये फात्मा और अली के लाल हैं जो नीचे उतर आते हैं जो जन्नत के सरदार है हाँ जन्न, देखिए हर बंदा कोशिश करता है, मैं रोजा इसी रख रहा हूँ गोड़े से उतरातें, एक रवायत में उट से उतरातें, उफ फकीरों के साथ बैठतें, इमाम हसन अपने हाथों से तोड़तें, और उन फकीरों खरीबों को अपने हाथों से तोड़तें, और उन एक सबर नजर आता है, कि बैठे हैं, बांदी आ रही है, और वो बांदी भी इमाम हसन के घर की है, वो बांदी भी अली के खांदान की है, नौकरानी है, वहां से आ रही है, गरम गरम शोरवा है, सालन है, चो लेकर आ रही है, पाउ उलशता है, माम हसन बैठे है, और एकदम गरम गरम सालन उन पर गरिया। मुझे बताया फरहन भई, जो गरम सालन उन पर गरिया। नोकरानी हो या नोकर हो, क्या अंदाज हो। प्राव असन इस तरह देखा, वो बांदी नोकरानी अब कुरान की आयत पढ़ लए। सुभाण। है घर। किस खानधन की है। आदे रसुल के खानधन की है, बैसल भौम हसन ने देखा, और कुरान की आयत पढ़े। वल्काजमिन अल्गैस, जो गुस्से को पी जाते हैं। आप में मुस्कृरा कर दिखा, मैंने गुस्से को पी दिए। वॉलाweise आनिनास अब फिर बांदी गॉर्यन की आहँती पर फिर पर राषित परती ओर लॉबाणदी करन्त पर दिये अफिरागों को मुआप कर देते हैं। थे रुप मुआफ जे तो अम्हें बैले को यह मुझे मुआइं। वो बांदी फिर कोयन की ताहित पड़ती है, कि जो एहसान करता अल्हा उसे पसंद करता, जा मैंने तुझे आजाद कर दिया। मतलब कि गरम चीज गिराई, ना उसको डांटा, ना उसको कुछ कहा बिलके मौफ भी कर दिया और आजाद भी कर दिया। क्या कहने। बहुत अच्छी गुस्त गुरू मुफ्ति साथ ने फरमाई और मेरा भी दिल चाहता कि दो जुमले अर्श करूं कि क्यों ना हो ये घराना ही वो है कि जो यहां का नहीं है, ये नूर के पुतले तुझे क्या खाक से निस्पत, एहसान तेरा है जो जमी पर उतरा है, ये वो हस बना कर जाहरी जाहरी बशरी जुम्बा इसलिए अता किया ताके लोग इन से मानुवस हों, एक दूसरे से गुफ्तगू कर सकें और पेगाम इलाही को ले सकें और अपनी जिन्दगी को उस्तवार कर सकें, आप देखिए इमामस्ण असलाम सिर्फ चार दिन के हैं, चालिस दिन के नहीं, चालिस साल के नहीं, चार दिन के, बुखारी शरीफ में रिवायत मौजूद है, कि मादर इगरामी की गोद में लेटे हुए हैं, और आस्मान की तरफ मसलसल देख रहे हैं, तरजुमा करने वालों ने लिखा है कि टिक-टिकी बान कर देख रहे हैं, यानि आ अगर कोई बात करता था आपका नाम क्या है तो कुरान से जवाब देती दी, आप क्या कर रहे हैं तो कुरान से जवाब देती दी, आप कहा जा रहे हैं तो कुरान से जवाब देती दी, तो वो बीबियां जो इस घर की कनीज हैं, तो बीबी उम्म एमन ने सवाल किया किया क आप अंदाद लगाईए लोह महफूज मौलाना से पूछिए, वो तख्ती है, वो लोह है, जिस पे आदम से लेके कियामत तक सब कुछ लिखा हुआ है, बताईए जो चार दिन के इमाम लोह महफूज के आलिम हो, फिर कुरान कहरा है, हमने हर शेय को इमाम मुबीन में जमा किया, इसका मतलब है, जो चार दिन का लोह महफूज का मुताला करे, वो इमाम मुबीन है, फिर ये जब आगे बढ़ते हैं, इनकी एज, हयात आगे बढ़ती है, तो फिर इनका एक दस्तरखान मशूर हो जाता है, जो दस्तरखान इमाम हसन लिएसलाम के नाम से आज भी मदीने में जारी है, चौदा सो साल से, आज भी मदीने में दस्तरखान इमाम हसन लिएसलाम जारी है, वहां मदीने में एक एक लाका है, जो आवाली के नाम से है, आज भी, जो उसका पहले नाम अली था, लेकिन नाम वो बिगड़ता बिगड़ता आवाली हो गया तो उस महले में एक मज़रा है बाग है जिसमें इमामस असलाम का दस्तरखान जारी है 14 साल से तो मैं गुजारिश करूँगा मेरे इल्म में फरान भाई के पास एक दस्तरखान के हवाले से कलाम है तो अगर आप इल्किमास करें जी विल्कुल विल्कुल बातों के जरीए हदिया जा रहा है इमाम को तुम्हें चाहूंगी कि कलाम का हदिया भी उन तक पास जाए मेरे लिए साथत की बात है जी जजाक आल्ला प्रिकिया वाल्लाहु खेरो राजिकी वाल्लाहु खेरो राजिकी रह्मत का वसीला है बरकत का वसीला है मौला का दसतरखान है क्या निमत का वसीला है मेरे घर में सजा है आज मौला का दसतरखान मेरे घर में सजा है आज मौला का दस्तर खान मेरे घर में सजा है आज मौला का दस्तर खान मशहूर जमाने वालों में था दस्तर खान हसन का इस घर का दस्तर खान भी है उस दस्तर खान का सदका हां रिस्क की तंगी दूर करे है ऐसा दस्तर खान मौला का दस्तर खान मेरे घर में सजा है आज मौला का दस्तर खान हो जिसके घर में रिस्क की तंगी दस्तर खान सजा ले गर कुछ भी नहीं हो पास तो बस पानी पे नजर दिला ले फिर देख वसी करता है मौला कैसा दस्तरखान मौला का दस्तरखान मेरे घर में सजा है आज मौला का दस्तरखान मनसूब किसी मासूम से कर दो घर का दाना दाना एक बार दुरूदे पाक पढ़ो साइल को खिला दो खाना तारीख में ऐसा देखा है जहरा का दस्तरखान मौला का दस्तरखान मन शबीर के रोजे पर जाते हैं जितने चाहने वाले सब खाते हैं तकदीर से कैसे कैसे पाकने वाले मौला के दर पे मिलता है मौला का दस्तरखान मौला का दस्तर खान परहान पढ़े मजहर भी लिखे इस दस्तर खान की मिदहत इस दस्तर खान पे खाना खाकर बढ़ जाती है इस्जत है आल नभी से निस्बत जिसको ऐसा दस्तर खान मौला का दस्तर खान मेरे घर में सजा है यार मौला का दस्तर खान करम करम अल्लाहु नभी का, करम करम बीबी जहरा का, करम करम अल्लाहु नभी का, करम करम बीबी जहरा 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 यह हम नेगे एक छोटा सा ब्रेक आप कहीं मच जाईएगा बराने रहमत में आप सभी को खुशाम दीद आपकी असानी के लिए अब आप बगेर किसी परेशानी के घर बैठे बाहसानी मेगा मार्ट से शॉपिंग कर सकते हैं और गर्मी में आपको लाइन्स में लगने की ज़रूरत नहीं सौफ पीसे सफाई के साथ आपके घर तक तमाम समान जो है बो डिलिवर किया जाएगा आप विजट कर सकते हैं उनकी वेब साइट पर www.megamart.pk असानीया कैसे तक्सीम की जा सकती है यह यह एक तरीका है आप सवाल पूछेंगे यह मैं पूछ रहो आप करें सवाल क्या आपके सवाल का अंदाज यह भी अच्छा है कि हमाई पस कुछ सवालां लिखे होते हैं लेकिन रिमा साहब अजया फिल बदी जो सवाल करती है मुझे खुद अच्छा लगता है कि जिस अंदाज से यह पूछ रही होती है और इनका अंदाज है वो इस इंकिसारी के साथ है कि जैसे कि तालेबल में महासिल करना चाहता है मुझे खुद अच्छा लगता है कि आप सवाल कर रही होती है आपके पास भी अतने पुल अंदा है मगर आप मुझे मुझे मॉक्का देदेते हैं वह बब शुक्रिया परहान मुझे अप से जाना चाहोंगी कि क्या ये हकीकत है कि बेटे जो हैं वो मां के ज्यादा करीब होते हैं बारिस्पद बाप के ये असल में एक फित्री अमल है और फित्री अमल ये है कि हमारे सामने जो किरदार है वो अन्बिया ये आएमा ये मुस्utetलम का आपदेखिए कि अन्बिया ये इसमें किए है, बेटी नहीं है तो अल्ला करते है नमाज में, शब में कि या ल्ला मुझे बेटी अता फर्म तो एक नभी अल्ला ताला ने पूछा किया कि तुम बेटी क्यों चाते हो तो उन्होंने कहा इसलिए कि मेरे जनाजे की जीनत बन गया है मेरी बेटी मेरे जनाजे की जीनत बने और आपने देखा होगा कि क्योंके अन्बिया लेटीयों से जादा लगाओ और प्यार इसलिए जनाब जहरा सलाम अल्ला लेहा जो जहरे के वो आपकी अकलोती बेटी है कि जिनके आने पे रसूल खड़े हो जाते मैंने पहले भी अर्स किया कि सूर कौसर की आमली तफसीर है और सीने से लगाते थे अजीब रिवायते बुखारी शरीफ में कि जितनी देर बीबी खड़ी रहती थी रसुल अल्यदा खड़े रहते थे पिर जब बैट जाती थी आप खड़े रहते हैं तो आप समते हैं तो कहा कि क्यूं का इस लिए कि अगर मैं दूसरी जगा बैठ inject गया तो दूसरी जगा मेरी जगा बन जाएगी मैं खड़ा रहता हुँ ये मताने के लिए कि मेरी जगा बैठने की एहल है तो जहरा सलाम लै तो बेटियों से बापों को अंबिया की सुनत है कि महबत है तो अब जाहर है कि अल्ला ने बेटा भी तो दिया है तो अब बेटे से माँ को जादे महबत है क्यों कि ये अल्ला ने एक निजाम और एक फितरत रखा है तो जनाब ए अम्बिया अलेहिस्सलाम बेटियों से मुभबत करते हैं और फिर हर मा बेटे से मुभबत करती है और वो मा कैसी होगी जो इमाम हसन अलेहिस्सलाम से कैसी होगी आप देखिए कि इमाम हसन अलेहिस्सलाम को सब्ज कबा भी कहा जाता है इमाम हस्ण अलellikle हसने रिश्टन हैं ने फर्माईश की थी जुए कि अमा हमारे कपड़े कहा हैं तो आपने फर्माईद कपड़े वो दर्जी के पासेँ चाह रिवायत के अलबात हैं यह नहीं पहुर नहीं है के मैं तर्जी के पासेँ तो अब AllTheAllah ताला ने जिब्रेईलेमीन Efendimiz से फरमाया तुम जाके यदे हैं ने जिब्राइल हूँ बल्के कहाना अना खयातो लहसनन मैं हसनन का दर्जी को अपासा को अब देखिए क्यादा एक माने कप्ड़े दर्जी को नहीं दिये थे लेकिन ये वो सिद्धी का बीबी हैं जिनकी जबान से निकल गया कि कपड़े दर्जी के पास हैं तो अब अल्ला ने रिजवान जन्नत को यानि जनाब जिबरेल अमीन को दर्जी बना कर इस दर्वादे पर भेज दिया और इनका नाम देखिए मुफ्ती साब को मैं टाइम दूँगा लेकिन एक जमला आपस कर दूँ इन दौनों को मिला कर हसनें कहा जाता है हसन और हुसान को मिला कर हसनें कहा जाता है हमारे यह जोहर असर की नमास पढ़ी जाती है मगरिब और इश्या की नमास पढ़ी जाती है उसे मगरिबेन कहते है जोहर असर को जोहरेन कहते है जमीन और अस्मान को मिला कर दारेन कहते है नबी और अलिय लिएसलाम को मिला कर अमरेन कहते है حسن اور حسین کو ملا کر حسنین कहते है قرآن اور एलِ بیت को ملا कर सकलین कहते है 인नی تارکم فेکم السकلین کتاب اللہ ہے وَعْترتِی एलِ بیتی बड़ी अچھی بات ابھی مفتی صاحب نے حدیث کی فرمائی تھی کہ سرطہ ناف تک امام حسن علیہ السلام है شبی رسولِ پاک کی اور ناف سے لے کے پیرو تک شبی ہیں امام حسین علیہ السلام اپنے نانہ کی اور سرطہ پاہ तक दर्मियान में हाथ आते हैं और हाथों से लिखा जाता है तो इमाम हसन अलिए सुलह लिखी थी और पैरों से चला जाता है तो इमाम हुसान अलिसलाम ने चलके करबला में जंग की थी तो ये दोनों अपने नाना की शबी हैं एक गोया पेट तक और एक पैरों तक इसलिए इनको हसनें का जाता है इनके मिजाज में फर्क नहीं है हसनें, जोहरें, मगरिबें, अमरें, सकलें इनके मिजाज में फर्क नहीं तो मौला हसन अलिसलाम और इमाम हुसान अलिसलाम के मि सुछान आला, सुछान आला, सुछान आला, मैं मुफ्सी साब आप से पोछना चाहूंगी, कि ऐसे बेटे, ये तो क्या हस्तियों की बात की जा रही है, मगर हमारी आम जिंदगी में, ऐसे बेटे के जिन से माएं डरना शुरू हो जाएं, और माएं खौफ ज़दा हो जाएं, कि अगर हम कुछ दर्वाजा कुलने में देर कर देंगे, या खाना पकाने में, वो जाएका शामिल ना हुआ जो बेटे को पसंद है, कोई छोटी मूटी गलती हो जाए, या माँ बेटे की शिकायत बाप को लगा दे, और बेटा माँ के कि अग्राज हो जाए तो वो पक्का जाननुमी है, बेश्यक्त, हदीस में मिलता है, नबी पाक सलल्लाह अलिह वालियोस्यल्यूम्, एक रवायत है, कि मा की नराजी है, आपका इसके इसके इन्तकाल होने वाला नज़ख के वग्दा में, आपका नज़गा, अज़गा मौामला क्या था। मुड़ी औरती हैं आंकों से आंसों निकलना शुरू हुआ है। का यासुला बड़ाई मुभबत करता था। मगर जब से इसकी शादी हुई इसका रवए तब्रीब हुए। इसने मेरे बड़ा दिल दुखाया। आया ला कि रसूल अजब आंसों निकलना शुरू है तो इतना रोहीं कि आका इससलाम के चेहरे मुबारक से भी आंसों निकलना शुरू है। यासुला मैं इसको माफ नहीं करोगी। ठीक है। सहावा से का जाओ इसके लिए लकड़ें जमा करो। जब लकड़ें जमा किया का पूछ क्यों लकड़ें जमा करना है। आपकी नमाज, आपकी रोजा, आपके जकात, आपके हज, आप सब आपके मूँ बे मार दी जाएंगे, अगर आपने वालिद और वालदा को नरास कर लिया, ये वालिद और वालदा तो है, जिनकी वैसे अल्ला आपसे राजी होता है, ये वालिद और वालदा तो है, आज हर क मां को देखने के बाद सवाब मिलता है, मां दूआ दे दे तो वो दूआ फर्ज से अर्श तक चले जाती है, अर्श अर्श का अब जाता है, यह नभी अलेकि अर्श वाके आदा है, वो गूरी और रसाहाँ में से आ रही है, अल्ला के नभी सब कुछ उनको उतारें, वारी व राइब व्हाइब व्हार्व इसी के साथ हम आख की तराइब की ट्राम कुछिए। आपके अपको ताफीक दिया। खुल में कराम बैठे हैं, ताहित फर्माइएगा, आज क्योंकि पंदर रमजान इमामस्ट आले सलाम किया में तो एक होते है कुरान सामित, यानी किताबी सूरत, और एक होते है कुरान नातिक, बोलता कुरान, तो जो हमेरे किताब की सूरत में है वो तो कुरान मजीद है, कुरान सामित है, लेकिन रसुल आले रसूल जो है, वो बोलते कुरान है, यानी एक होती है थियूरी और एक होती है प्रैक्टिकल, किताब थियूरी है प्रैक्टिकल ही है, तो इसी खवाले से कलाम के चंद आशार क्योंकि रमजान के महीने में ही गुरान नाजिल हुआ और पन्रह रमजां को इमाम असलिये समात मारी रहा जांदि के और सुना जлушरा जाओ आर्मान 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 या रहमान, या रहमान, या रहमान, या रहमान, तीरा है कितना एहसान, दो जिस्म है और एक जान, नहले बैत और कुरान, या रह्मान या रह्मान तेरा है कितना एहसान दो जिस्म है और एक जान एहले बैत और कुरान कहकर गए थे मुस्तफा ए मेरी कौम सुन्जरा दो चीज दे के मैं तुम्हें जाता हूं सुए किबरिया या रह्मान या रह्मान तेरे नभी का था फर्मान अब हैं तुम्हारे दर्म